में फसे मंतरी जी के तो 21 सदी के इस इंटरनेट यूग में क्या आम क्या खास सभी को चौकना रहने की जरूरत है क्योंकि कौन कब उसके किस काम को मोबाइल में क्याद कर उसे वाइरल कर दे पता भी नहीं चलता वाइरल वीडियो के फेरे में जर्कंड के स्वास्त मंतरी भी आफ़सें उनका पैसा लेते हुए एक वीडियो 23 से वाइरल होने लगा है उस वीडियो के बारे में लोगों का कहना है कि मंतरी जी रिश्वत ले रहे हैं लेकिन मंत्री जी क्या कहते हैं आए देखते हैं इस रिपोर्ट में में लेते हैं और दूसरे शक्स को देते हैं बस इसी का वीडियो बना कर किसी के द्वारा वायरल कर दिया गया मंत्री जी का बोड़िगाड है मंत्री जी बोले कि तुमारे पास 15,000 रुपे है हम अपने पास से पैसा इनको दिये गीन के अभी कोने 15,000 रुपे उन्हों पे चबुद राके यह दिये के पनावागी अब कहीं पैसा तुनों के चंदा अगर यह कठा हो जाएगा तो उसमें स इसा किसी तरह के बात नहीं है कि वह 50,000 रुपे है उधर वीडियो वाइरल होने की जानकारी मिलने पर मंत्री खासा नाराज है अपत्ती जताते हुए उनका कहना है कि ऐसा जिसके दौरा भी किया गया है वो कहीं से भी सही नहीं साथ ही मंत्री जी ने कहा कि एसपी को इस बावत आवेधन दे दिया गया है कि दोधी लोगों का काम है यह कात करना जुकि करने के लिए कार्ट किया जा रहा है हमने एसपी को भी सरग्यान में दिया है एक लिखित जो केस करने का भी आगरा गया है पुलिस इसमें मामला कित करकी और हम लोग इसकी जाच कर रहे हैं और अभी तक की जो करवाई है अभी तक की हमारी जो जाच है उसमें कोई इस तरह की बात सामने नहीं आई है तो जो लोग भी इस संदर्ब में ऐसे करवाई कर रहे हैं पुलिस की जो जाज है वो पूरी हो जाने के बाद उन पर विदी समध करवाई कर रहे हैं एक तरफ मंत्री के द्वारा पैसा लेने का वाइरल हो रहा वीडियो तो दूसरी तरफ पैसा देने वाले उनके गाड और खुद मंत्री जी द्वारा दी जा रही सफाई तो अधर मंत्री के आविदन के अधार पर वाइरल वीडियो की जाज करने में जुटा प्रशास अब देखना है कि वीडियो को गलत तरीके से वाइरल करने वाले कब पकड़े जाते हैं चंदन कश्यप जी मीडिया गड़ा